आज निर्मल सेवा सदन छी पीटोला आगरा में आज श्री जिनेंद्र आराधना एवन गुरु भक्ती पूर्वग भक्तों ने किया नववर्ष का प्रारंग भावलिगी संतने दी नववर्ष मिकामनाए नववर्ष मुबारक हो नववर्ष मुबारक हो जीवन में पगपग पर उतकर्ष मुबारक हो जिन्व की भक्ती से नववर्ष मनाएंगे रूपे हुए अनादी से निच प्रभू को मनाएंगे नववर्ष की मंगल बेला में भावलिगी संत आदर्ष महाकवू आचार्य श्री विमर्ष सागर जी मुनिराज ने जिन्भक्ती का पावन संदेश आध्यात्मिक कवी सम्मेलन के मध्य छूपी टुला आग्रा में कहीं मध्याहू काल की मंगल बेला में देश के मूर्धिनी सुप्रिसित कविगनों के मध्यादर्ष महाकवू भावलिगी संत आचार्य श्री आध्यात्मिक वर धार्मिक काव्य पाथ करते हुए श्रधालू भक्तकिनों के बीच पावन धर्म गंगा का प्रवाह कर दिया इस मौके पर बिश्वजी जैन प्रवीन जैन नीताजी दीपक जैन सत्रींदी जैन दयाचंद जैन रिशब जैन मुकेश जैन मीडिया प्रभारी राहू जैन और सकल जैन समाज के लोग मजूद रहे मैं प्रविंजन आचायर गुरुबर 108 विमर सागर जी महराज जी का पिछले 25 दिसंबर से हमको सानित प्राप्त हुआ है 25 दिसंबर को मंगल प्रवेस हुआ और उसी दिन से सभी आगराबासियों को धर्मलाब प्राप्त हो रहा है आज एक तारिक की साम को गुरुबर के सानित में एक अध्यात में कभी संबेलन हो रहा है जिसमें पूरा आगरा सेहर उमर पड़ा है एवं सभी उसका पूरा लाब ले रहे हैं लाप राप्त कर रहे हैं ऐसे गुरुवर के चड़नों में बारम बार नमस्कार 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 और गुरुवर की बानी से विस्प पता का जो फेराई आ रही है विस्प धरम की जै बोली आ रही है और भगवान महामीर स्वामी जी का संदेश जीयो और जीनेदों को सरितार्त करते हुए आप तो रहा है सादर जैदिनें जैदिनें जिनागम पंत जैवन जैवन तो जैविमर्ष मैं विश्वजी जैन शीपिटोला निवासी इस समय यहाँ पर हमारे परम्रू आचारे भवन भावलिंगी संश्रमनाचारे 108 श्री विमर्ष सागर जी महामों निराच अपने 25 पिछ मंगल प्रवेश हुआ था चीपिटोला आगराम है और तब से यहां पर आनंद की गंगा बह रही है और लगातार बहुत आसपास के दिल्ली तक के बसे भरवर के यहां लोग दर्शन करने उनकी आ रहे हैं आज यहां पर ध्यात्मिक कवी सम्मेलंगा कारिक्रम आयोजित कि जिसके अंतरगत परमपुच्य गुरवर्वर्व जो कि स्वैम आधर्श महाकवी भी है वे अपनी रचनों अपनी अध्यात्मिक रचनाओं से सब वक्त जनों को आनंद विवोर कर रहे हैं और जो बहार से जो जै अध्यात्मिक कवी आए हैं उनके उनके भी रचनाओं का आस्तादन करने का लाब सभी वक्त जनों को मिल रहा है और जो आनंद की गंगा बह रही है उसको लाब सभी ले पा रहे हैं धन्यवाद